हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका कुकिंग एंड हेल्थ केर आईडियाज पर आज हम लोग अपनी किचिन में बनाने जा रहे हैं अंगूर की चटनी आप लोगोंने इमली अमचुर की चटनी तो बहुत बनाई होगी चाट के लिए लिकिन आज हम लोग जो अंगूर की चटनी बनाने वाले हैं उसका टेस्ट इतना टेस्टी होता है कि आप एक बार बनाएंगे तो आपको बार बार अंगूर की चटनी बनाने का मन करेगा तो चलिए हम लोग आज बनाना स्टार्ट करते हैं अंगूर का सीजन चल रहा है और बहुत ही रसीले अंगूर मार्केट में आ रहे हैं तो हमने लिए हैं फ्रेस अंगूर 300 ग्राम वेट में हैं इनको हमने वाश कर लिया है इनको हम लोग एके कंगूर को तोड़ कर इस तरह से निकाल लेंगे सबसे पहले और मिक्सी का जार लेकर हम लोग उसमें डाल कर और इनको हम लोग पीस लेंगे पीसते समय हम लोगों को इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें लगब आधा कप हम लोगों को पीसते समय पानी भी आट करना है जिसे ये बहुत अच्छे से पिस जाएंगे तो चलिए इनको तोड़ लेते हैं और मिक्सी के जार में डाल कर इनको पीस लेते हैं लीजे, इसको हमने मिक्सी के जार में डाल कर इसको पीस लिया है और देखे, ये बिलकुल बढ़िया पिसका रेडिय हो गया है अब हम लोग सबसे पहले इसको चान लेंगे तो इसको चानने के लिए हम लोग एक बड़ी चननी ले लेंगे जिससे ये पटाफट चण कर रेडी हो जाए और इसमें जो भी इसके बाहर के छिलके वगएरा पीसिस बचे हो वो निकल जाए जिससे जो हमारी चटनी बनकर रेडी होगी वो बहुत ही अच्छी बनकर रेडी होगी इसलिए हम लोग उसको चान लेना है और जो उपर निकल कर आएगा उसको हम लोग हटा देंगे इसको प्रेस कर देंगे थोड़ा सब ताकि यदि चेदों में जो चिलके पस जाते हैं वो हट जाए वो ये फटा-फट से चंतने हमारा रेडी हो जाए देखे ये हम लोग कर चंद कर इसका जूस निकल आया है तो थोड़ा बहुत बचा है उसको भी हटा देते हैं अब इसको हम लोग कर देंगे साइड में और चटनी बनाना स्टार्ट करेंगे उसके लिए हम लोग गैस पर चड़ा देते हैं पैन लीजे चटनी बनाने के लिए गैस पर हमने एक पैन चड़ा दिया है गैस को हमने मीडियम प्लेम पर ओन कर लिया है अब हम लोग लेंगे 100 ग्राम गुड़ और इस गुड़ को हम लोग इस पैन में डालेंगे पैन हम लोगों का गरम होने लगा है और अब इसके साथ हम लोग इसमें डाल देंगे आधा ग्लास पानी इस गुड़ को हम लोग अभी जब यह मेल्ट हो जाएगा तो इसको उम्रुक छानेंगे जिससे इसमें जो भी इंप्योटिंज हों वो निकल जाएं तो इसको उम्र चान लेंगे, चलिए इसको चान लेती हैं, लीजे अंगूर का जूस जो हमने चान कर रखा है, इसमें हम लोग एक चमच मिलाएंगे, कॉन फ्लोर, कॉन फ्लोर मिलाने से हम लोगों के जो चटनी बनेगी, वो बहुत ही थिक बनेगी, बहुत ही ट्रांस्पेरेंट बनेगी, चान लेते हैं, और फिर हम लोग कुछ इसमें चटनी में डालने के लिए, मसाली भी लेंगे, यह जो लम्स बन रहे हैं, इनको हम लोग अभी यही पर फोर देते हैं, जिससे बाद में यह, हम लोगों के परिशान ना करें, बनाते समय, तो लीजे यह, देखे, अभी यही अभी लोग, फिर से बापस से पैन चड़ा लेते हैं, देखे, लीजे बापस से हमने पैन चड़ा लिया है, पैन करम होने लगा है, गैस को मीडियम फ्रेम पर अन कर लिया है, अब हम लोग इसमें डालेंगे, जो हम लोगों ने गुर्छान की रखा है, यह हमने गुर डाल दिया है अब हम लोग जो हमने मुगूर पारस निकाल के रखा है कॉन फ्लोर मिक्स करके वो हम डालेंगे और इसको डालने के बाद हम लोग अब इसे बराबर चलाएंगे क्योंकि यह अब बैठने लगेगा नीचे इसको बराबर चलाना बहुत जरूर इसको हम लोग छोड़ेंगे नहीं नहीं तो यह कॉन फ्लोर नीचे बैठ जाएगा और इसके गोले गोले से बन जाते हैं इसलिए हम लोग बराबर इसको चलाएंगे देखें अंगूर का कलर गोल के कारण बिलकुछ चेंज हो गया है दीरे दीरे यह ठीक होने लगेगा अभी हम लोग को लगबग साथ से आठ मिनट इसको ऐसे ही चलाना है यह इसको मीडियम फ्लेम पर करके रखेंगे यह ज़े चटनी हम लोगों की बढ़िया से खौलने लगी है देखें और अभी बिलकुल ट्रांस्पेर हैं चटनी दिख रही है अभी हम लोगों को तो इसको पकाते हुए तीन चार मिनट ही हुए है अभी तो हम लोग इसको इतना ही तीन से चार मिनट अभी उसको और पकाएंगे उसके बाद फिर हम लोग इसमें जो मसाली हम लोगों को आड़ करना है तो हम लोग आड़ करेंगे इसके साथ ही हम जो इस चटनी में डालने के लिए थोड़े से मस्क मेलन सीब भी लेंगे ऑप्सनल है किती आपके पास हो तो आप एट कर सकते हैं ररवाई उसकी भी कर सकते हैं गुर से ये चटनी बहुत हैल्दी बन जाती है और चटनी का कलर भी बहुत अच्छा आजाता है आप चाहें इसमें चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं चटनी को हम लोगों को बहुत थिक नहीं करना है किसी के साथ भी समोसे, कचोड़े, आलू किटिकिया या किसी भी टाइप के स्नैक के साथ हम लोग यूज़ कर सकते हैं लिज़े इसको पकाते हुए पूरे 6 मिनट हो गए हैं और अभी यह थिक नहीं हुई है देखे अब हम लोग इसमें इसी स्टेज पर इसमें मसाली एड़ कर देंगे ताकि हम लोग मसाली के साथ भी इसको 5-6 मिनट पका लेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हम स्वाद नमक डालेंगे काला नमक डालने से चटनी का तेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है इसको डाल देंगे इसके साथ एक छोटी चम्मच हम लोग जंजीरा पाउडर एड़ करेंगे इसके साथ ही आदी चोटी चम्मच भुनी जीरे का पाउडर डालेंगे one-fourth टेबल स्पून चोटी चम्मच से हम लोग हरी लाइजी का पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच हम लोग कस्मीरी लाल मेज डालेंगे यह तीक ही नहीं होती है बस इससे चटनी का कलर बहुत अच्छा हो जाएगा यह भी आड़ करेंगे अब चटनी को तीखा करने के लिए हम लोग आधी चोटी चम्मच डालेंगे इसमें काली मिच पाउडर आप जितना तीखा कम तीखा पसंद करती है आप उसे साफ से इसमें आड़ कर सकती है देखें इनको हम लोग जो लंप पड़ रहे हैं इनको फोर देंगे चला कर और अब बापस से इसको सारी मसाली हमने आड़ कर दिये हैं अब हम लोग इसमें एक में इंग्रीडेंट डालना भी बाकी है हम लोग इसमें एक छोटी चम्मट डालेंगे अमचुल का पाउडर जिससे हमारी चतनी खती हो जाएगी मीठी वो नमकीन तो यह बन ही रही है थोड़ा खता टेस्ट भी इसमें और हो जाएगा तो इसके ल कि खती मीठी और नमकीन बनकर मीठी हो जाएगी तो इसको हम लोग पांच से चैमनेट और पका लेते हैं चतनी में मसाले डालकर हमने इसको लगबग पांच मुनेट और पका लिया है और यह एकदम परफेक्ट बनकर लेडी हो गई है देखें इस तरह से जब हम गिराते हैं तो एक हम लोगों के इस पैचुला पर एक लेयर बन रही है तो बस समझ लीजे कि इस तरह से जब एक लेयर बन जाती है देखें मिल नहीं रही है लेयर तो उनों बीच में गय पा रहा है तो चटनी हम लोगों के बनकर रेडी हो गई है अब हम लोग इस स्टेज पर इसमें डालेंगे मसमेलन सीट जो कि हमने रोस्ट कर लिये थे हलके कमil some heat keywords मिक्स करेंगे इसके साथ ही जैस को करेंगे बन और चटनी को निकालेंगे एक बावल में ए ठीस्टी देस्टी हम लोगों की बनकर रेडी हो गई है चलिए बॉल में निकाल लेते हैं हैisher चटनी सब करने के लिए हमने भावल लेलिया है और इसमें हम बोग लीजे फ्रैंस रेडी है अंगूर की खटी मिठी नमकीन चटनी देश में बहुत अच्छी लगती है हेल्दी भी बहुत होती है जट पर बनकर रेडी हो जाती है इस्टोर करके हम लोग इसको रख सकते हैं महीने भर ये बिल्कुल खराब नहीं होगी आप किसी भी स्नैक्स के साथ इसको इंजॉय कर सकते हैं आसा करती हूँ आप सभी को आज के अंगूर की चटनी की रेसिपी ब मुझे है कमेंड में बताएए थैंक्यू